Detail number 26, 99% लोगों ने इस हिडन डिटेल को मिस कर दिया था। इस सीन में जब अमरेंद्र बाहुबली तीर चलाते हैं तब आप नोटिस कर सकते हो कि उन्होंने एग्जैक्ट 45 डिग्री एंगल पे चलाया था, क्योंकि किसी चीज को अगर आप 45 डिग्री एंगल पे थ्रो करते हो तो वो maximum distance plus maximum speed cover करता है और ये चीज साइंटिफिकली प्रूवन है और इसको पैराबोला मोशन कहा जाता है। अगर यकीन नहीं है तो आप गूगल पे सर्च कर सकते हो। ऐसे एक नहीं और भी बहुत सारे हिडन डिटेल्स है, जैसे कि इस सीन में शिवा के लॉकेट में, क्या आपको पता है कि बाहुबली के सिंबल में सिर्फ हॉर्स ही क्यों है? एंड इस सीन में हमें त्रिशूल व्यू के बारे में पता चलता है, लेकिन इस व्यू का हिस्ट्री क्या है, इसको पहले किसने यूज किया था और कहाँ किया था? गुड मॉर्निंग दोस्तों, तो यार कैसे हो? शायद 2015 में बाहुबली आया था और ये आज भी दमदार है। तो इस Movie को आज मैंने फ्रेम बाय फ्रेम देखा, एक एक फ्रेम मैंने ध्यान से देखा और मुझे ऐसे कुछ हिडन डिटेल्स मिले जिसको शायद आपने Movie देखते वक्त नॉर्मल स्पीड में जरूर मिस कर दिया होगा। So watch this video till the end, it will be amazing. Well फिलहाल विक्रम और मेजर Movie काफी ट्रेंड में चल रही है। वेल इनका detail video भी आएगा, लेकिन इनका HD version launch होने दो, ठीक है। और हाँ, ये जो Movie है जिसका नाम है मेजर, मैं चाहता हूँ कि आप इसको याद रखो क्योंकि इस वीडियो में बाद में आपके होश उड़ने वाले हैं। So don't miss that. And if you are new here then do subscribe and smash that bell icon. और मुझे instagram पे जरूर से फॉलो कर लेना, मुझे फॉलो नहीं किया तो यार क्या किया। वैसे मैं एक फोटो एडिटर हूँ, आप मुझे जरूर से फॉलो कर सकते हो। और बहुत सारे लोग मेरे वीडियो के Background music के बारे में पूछते रहते हैं, तो इस वीडियो के एंड में बताऊंगा कि आप उसे कहां से डाउनलोड कर सकते हो। So guys, my name is Deba and welcome to my channel Deba the HBT. So guys, without wasting any more time, let's get bloody straight into it. Okay, detail number 1। Alright, तो इस मैप में आप यहाँ पर पतली सी नदी को देख सकते हो। एंड गाइस, ये जो नदी है मुझे लगता है कि ये यही नदी है। और यहाँ पर आप कुंतला किंगडम्स को देख सकते हो, जिसके बारे में हमें बाहुबली 2 में दिखाया गया है, लेकिन पार्ट 1 में दिखाया नहीं गया। तो ये एक्चुअली हमें पहले ही हिंट दे दिया गया था कि इसका पार्ट 2 भी आएगा। और यहाँ पर आप कुंतला हाइड आउट को भी देख सकते हो, मतलब Kuntala hidden place. Well, hidden place को हमें मैप में नहीं दिखाया जाता है, लेकिन डायरेक्टर ने हमें यहाँ पर दिखाया है ताकि हम पहले ही जान सके। लेकिन 98% लोगों ने इस चीज को मिस कर दिया था, लेकिन मैं हूं ना, और मेरा काम ही तो यही है। ओके, तो इस मैप में आप एक और प्लेस को देख सकते हो जिसका नाम होता है सिंगापुरम। तो चलो 5 सेकंड देता हूँ और आप मुझे बताओ कि ये जगह कौन सी है। बाहुबली 1 या फिर 2 में ये जगह कौन सी है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताओ। और अगर आपको नहीं पता तो इस वीडियो के एंड में मैं आपको खुद ही बता दूंगा। डिटेल नंबर 2, इस सीन में राजमाता इस लकड़ी को पकड़ती है, ठीक है, लेकिन बाद में ये लकड़ी गायब हो जाती है। वेल, अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो आप देख सकते हो कि वो जो लकड़ी है वो पानी में बह गया था। डिटेल नंबर 3, तो इस सीन में जब ये गांव वाले इस गुफा को बंद कर रहे होते हैं तब आप यहाँ पर इस मशाल को देख सकते हो, और इस मशाल को राजमाता ने इस सीन में यहाँ पर गिराया था। तो यार नोटिस नहीं किया था तो प्लीज यार लाइक कर देना। डिटेल नंबर 4, ओके, तो इस सीन में शिवा अवंतिका को एक व्हाइट ड्रेस में इमेजिन करता है। वेल, अगर आप साइड में नोटिस करोगे तो आप यहाँ पर व्हाइट फूल को देख सकते हो। और किसी महान इंसान ने कहा है कि औरतें फूल जैसी होती है, और ये बात किस हद तक सच है मुझे नहीं पता। Let us know in the comment box. Detail number 5, तो इस सीन में शिवा जूता पहनता है और वो जूता उसने घास फूस से बनाया है, क्योंकि जब वो यहाँ पर आया था उसके पास जूता नहीं था, वो नंगे पैर आया था। डिटेल नंबर 6, तो इस सीन में अवंतिका इस गुंडे को जैसा कर रही होती है, इस सीन में शिवा को भी वो ऐसा ही कर रही होती है। डिटेल नंबर 7, तो ये जो भाई साहब थे जिसका नाम था असलम खान, उन्हें ना पार्ट 2 में दिखाया गया है ना ही उनके बारे में ज्यादा बात किया गया है। हो सकता है कि bahubali 3 में उनका बहुत बड़ा रोल होगा and that very big hint of Baahubali 3। Detail number 8, तो इस सीन में कटप्पा इस तलवार को चीर देता है, यानी कि इस तलवार को बनाते वक्त क्वेंचिंग में डिफेक्ट आया था। क्वेंचिंग यानी कि तलवार को गर्म करके तेल में डुबाया जाता है ताकि वो मजबूत हो सके। यूं समझ लो कि इस तलवार को बनाने के वक्त इसके शार्पनेस के ऊपर ज्यादा ध्यान दिया गया, इसके मजबूती के ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं दिया गया, जिसकी वजह से ये तलवार टूट जाती है। अगर आप फोर्ज इन फायर देखते हो तो आपको जरूर पता होगा। तो इस सीन में जब असलम खान कटप्पा को वफादारी की बात कर रहे होते हैं,
आपको देखकर पता चलता है कि वफादारी का भी एक चेहरा होता है कटप्पा।
तब आप देख सकते हो कि कटप्पा थोड़े नाखुश हो जाते हैं, क्योंकि कटप्पा को अमरेंद्र बाहुबली के साथ किया हुआ विश्वासघात याद आ गया था। डिटेल नंबर 10, तो इस सीन में शिवा अवंतिका के जिस जगह पे टैटू बनाता है, वेल RRR movie में भी वो छोटी बच्ची उसी जगह पे टैटू बनाती है। तो यार डायरेक्टर सेम होगा तो कुछ चीजें सिमिलरिटी हो गई ना। एंड मैं आपको बता दूं, बाहुबली का जो सिनेमेटोग्राफी है वो RRR cinematography के साथ सेम है। ऐसे एक नहीं और भी बहुत सारे सीन थे जो RRR से मैच करते हैं। अगर डिटेल में जाना चाहते हो तो मेरे RRR का detail video जाकर देख सकते हो। डिटेल नंबर 11, तो इस सीन में सरदार कहते हैं,
जिसे अपने शरीर से प्रेम हो वो अपने प्राण दांव पर नहीं लगा सकता।
तो ये तो हमारी इंडियन आर्मी की बात हो गई। अगर आपको अपने शरीर से प्रेम है तो आप कभी आर्मी नहीं बन सकते और ना ही आप कभी जंग में जा सकते हो और ना ही लड़ सकते हो। तो ये बात मैंने आपको पहले भी बताया है, आर्मी बनना कभी भी आसान नहीं होता। So respect our army. All right, तो इस सीन को अगर आप 4K में देखोगे तो भलाल देव के बॉडी में आप स्वेट ड्रॉप्स को नोटिस कर सकते हो, यानी कि भलाल देव इस फाइट में वो अपना पूरा पावर लगा रहा था। और ये चीज मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि ये जो सांड है ये रियल लाइफ में था ही नहीं, इसको VFX के द्वारा क्रिएट किया गया है, यानी कि रियल लाइफ में भलाल देव ने कोई भी स्ट्रगल नहीं लगाया था। लेकिन यहाँ पर भलाल देव का स्ट्रगल दिखाने के लिए स्वेट ड्रॉप्स को ऐड किया गया है, जो कि काफी नोटिसेबल डिटेल है। डिटेल नंबर 12, ओके, तो जब ये सांड बौखला जाता है तब कटप्पा महाराज को बचाने आते हैं। लेकिन इस सीन को अगर आप फ्रेम बाय फ्रेम देखोगे तो इस सीन में कटप्पा सांड को मारने नहीं आया था, उसके सींग काटने आया था ताकि वो महाराज को कोई चोट ना पहुंचा सके। डिटेल नंबर 13, इस सीन में भलाल देव सांड के हेड पे वार करता है और सांड को मार देता है या फिर बेहोश कर देता है। वेल, नोटिस करने वाली बात यह है, अकॉर्डिंग टू स्टोरी वो पास्ट में कालके के इस हाथी को एग्जैक्ट इसी तरीके से गिराया था उसके हेड पे वार करके। And yes, Bhallal Dev is genius and head is the most weak point of every living being. अगर आप किसी के सर पे वार करते हो तो वो सेकंड में मर जाएगा। और हाँ, मैं वॉर के detail video के ऊपर काम कर रहा हूँ, नेक्स्ट वीडियो शायद इसके ऊपर ही होगा। अगर वॉर नहीं देखा है तो जल्दी से देख लो, आप बहुत बड़े ब्लॉकबस्टर को मिस कर रहे हो।
डिटेल नंबर 15, तो इस सीन में शिवा इस मास्क से बात कर रहा होता है। अरे इलॉन मस्क नहीं यार, ये मास्क। लेकिन अवंतिका उसे डिस्टर्ब कर देता है और बाद में इस मास्क को उसने इस सीन में निकाला था। वेल, इस सीन को अगर आप स्लो मोशन में देखोगे तो उसने जंप करने के साथ मास्क को भी ले लिया था। और यह चीज़ मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि एक के मिस्टेक वीडियो में मैंने सुना था कि ये मास्क यहाँ पर होता है, लेकिन बाद में ये मास्क यहाँ पर कैसे आया, तो ऐसे ही आया। तो इस सीन में जब देवसेना गिर जाती है तब वो एक्चुअली कैमरा से टकरा जाती है और कैमरा का स्क्रीन थोड़ा हिल जाता है, अगर आप ध्यान से नोटिस करोगे तो। डिटेल नंबर 16, तो इस सीन में जब अवंतिका शिवा को तीर मार रही होती है तब आप नोटिस कर सकते हो कि यहाँ पर 4 और यहाँ पर 1, उसके पास टोटल 5 तीर थे और यहाँ पर उसने शिवा के ऊपर 5 तीर ही चलाई थी। तो यार इस चीज के लिए लाइक कर देना। लेकिन bahubali 2 में इस सीन में तीर की थोड़ी माँ बहन हो जाती है। आप देख सकते हो यहाँ पर काफी कम तीर है, लेकिन इस सीन में बहुत ज्यादा आ जाते हैं। थोड़ा अपन इसकी बात नहीं करते। डिटेल नंबर 17, तो इस सीन में शिवा और अवंतिका दौड़ते दौड़ते इस जगह पे आ जाते हैं, ठीक है। आपने तो गाने को एंजॉय करके आराम से चल गए, लेकिन क्या आपने कभी भी नोटिस किया कि इस जगह को किसने बनाया? तो इस जगह को एक्चुअली कुंतलास के इंजीनियर्स ने बनाया है, क्योंकि यहाँ पर हम कुछ डक्स को देख सकते हैं, I mean ducks के स्टैचू को, जो bahubali 2 में कुंतला में था। एंड इसको माहिष्मती के इंजीनियर्स ने नहीं बनाया है। इसका एक प्रूफ है मेरे पास। माहिष्मती के जितने भी स्ट्रक्चर्स होते हैं उनका कलर गोल्डन येलोइश होता है, लेकिन यहाँ का कलर व्हाइट था और व्हाइट कुंतला किंगडम्स का ही था। So I hope you understand. Detail number 18, तो इस Movie में बाद में हमें कटप्पा को इस वॉर ड्रेस में दिखाया गया है, ठीक है, लेकिन इस ड्रेस को आप पहले भी नोटिस कर सकते हो। इस सीन में बैकग्राउंड में आप कटप्पा के उसी वॉर ड्रेस को नोटिस कर सकते हो। ओके ओके ओके, तो इस वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि मेजर Movie को ध्यान से याद रखो। तो मेजर Movie में जो हीरो है वो वही है ना जो bahubali में भलाल देव का पुत्र था। और कसम से जब मैंने इस चीज को पहली बार नोटिस किया था ना, मेरे तो तोते ही उड़ गए थे। हाँ हाँ पता है पता है, आपको पता है। ओके, तो ये डिटेल तो नहीं है लेकिन नोटिस करने वाली बात है। इस सीन में
मुझे वो जीवित चाहिए, उसके हाथ पैर कट भी जाए। जी युवराज। फिर भी मुझे वो जीवित चाहिए।
आप देख सकते हो वो बोलते बोलते सोच में पड़ गया था। वेल, वो सोच में इसलिए पड़ गया था क्योंकि वो कटप्पा को बोल तो रहा है कि जिंदा चाहिए जिंदा चाहिए, लेकिन उसे नहीं पता कि क्यों जिंदा चाहिए। तो वो यही सोच रहा था कि मुझे क्यों जिंदा चाहिए। डिटेल नंबर 19, तो इस सीन में एक सिपाही शिवा के बैक में वार किया था और ये कॉल बैक है अमरेंद्र bahubali का, जहां पर कटप्पा ने उसके बैक पे वार किया था। Anyways this is not actually detail. Detail यह है कि आप देख सकते हो कि इस सिपाही ने धीरे से वार किया था, जोर से नहीं किया था, क्योंकि उन लोगों को ऑर्डर मिला था कि उससे हमें जिंदा चाहिए, तो इसीलिए वो शिवा को ज्यादा घायल नहीं करते, बल्कि शिवा उन्हें बहुत कर देता है, ठीक है। गोडाउन एक नंबर, पुलिस का बाप भी ढूंढ नहीं पाएगा। डिटेल नंबर 21, तो इस सीन में जब baahubali सोच रहा होता है कि वो क्या है, तब आप बैकग्राउंड में देख सकते हो कि शिवा के माँ कटप्पा को एक्सप्लेन कर रही थी और उन्होंने जैसे हाथ को ऊपर उठाया, शिवगामी ने भी ऐसे ही उठाया था। वो एक्चुअली कटप्पा को शिवगामी के इस सीन के बारे में एक्सप्लेन कर रही थी। ये ऐसा डिटेल है जो मोस्ट ऑफ the viewers ने नोटिस कर लिया था। अगर आपने नोटिस नहीं किया था तो यार हाँ या ना कमेंट में बताना, ठीक है। मेरे को जानना है कि किसने किसने नोटिस किया था। डिटेल नंबर 22, तो इस हिडन डिटेल के बारे में तो बच्चा बच्चा को पता है। यहाँ पर ये जो अंकल है ना, ये और कोई नहीं, ये हमारे लेजेंड ss rajamouli जी हैं। उनका एक छोटा सा कैमियो था इस Movie में और वो यही है। डिटेल नंबर 23, तो इस सीन में हम पहली बार शिवा को फाइट करते हुए देखते हैं, लेकिन अगर आप उसके फाइटिंग पैटर्न को ध्यान से नोटिस करोगे तो वो मतलब जहां वहां मार रहा है, मतलब गुस्सा मार रहा है और अनप्रोफेशनली वो गुस्सा मार रहा है। लेकिन जो अमरेंद्र baahubali थे उनका जो फाइटिंग पैटर्न था वो बहुत प्रोफेशनल था और बहुत अमेजिंग था, क्योंकि अमरेंद्र baahubali को प्रॉपर ट्रेनिंग मिला था, लेकिन जो शिवा था उसे कोई भी ट्रेनिंग नहीं मिला था। अच्छा लगा देखकर कि राजामौली सर ने इस चीज का ध्यान रखा। एंड मुझे शिवा से ज्यादा अमरेंद्र baahubali ज्यादा पसंद है। कमेंट में बताना कि आपको शिवा पसंद है या फिर अमरेंद्र baahubali, ठीक है। मेरा अमरेंद्र baahubali, ठीक है। तो इस सीन में जब कटप्पा शिवा को मारने जा रहा होता है तब स्टार्टिंग में उसने चिल्लाया था। कितना गधा है ना वो, चिल्लाने की क्या जरूरत है, आराम से जाके घुसा देता। वेल कटप्पा ने यहाँ पर चिल्लाया ताकि baahubali को पता चल सके कि उसे कोई मारने आ रहा है पीछे से। कटप्पा एक सच्चा योद्धा है, वो कभी भी पीठ पीछे वार नहीं करता। हाँ पता है पता है, लेकिन नोटिस करने वाली बात यह है कि कटप्पा ने यहाँ पर अमरेंद्र baahubali को पीछे से मारा था, जो कि कायरता की निशानी है। अमरेंद्र baahubali एक ऐसा योद्धा था जिसे हराना इम्पॉसिबल था। कटप्पा उससे सिर्फ एक ही तरीके से मार सकता था, वो है पीठ पीछे वार। तो इसलिए कटप्पा ने पीठ पीछे वार किया। I hope you understand. Well ये तो कोई डिटेल नहीं है, लेकिन यहाँ पर ये जो बुरे अंकल है, मैं चाहता हूँ कि आप इन्हें याद रखो। bahubali 2 के detail video पे काम आएगा, ठीक है। bahubali 2 का detail video जल्दी से आ जाएगा। So for that you can do subscribe, बाकी आपकी मर्जी। डिटेल नंबर 24, तो इस सीन में जब शिवा पहली बार माहिष्मती के अंदर आया था तब उसे अमरेंद्र baahubali में चेंज करके हमें दिखाया जाता है। लेकिन नोटिस करने वाली बात यह है, इस सीन में अमरेंद्र baahubali के आने का जो सीन है ये एक्चुअली यही सीन है, जस्ट इसका बैकग्राउंड चेंज कर दिया गया है। डिटेल नंबर 25, तो इस वॉर सीन में मुझे नहीं लगता कि आपने कभी भी नोटिस किया होगा, अमरेंद्र baahubali के हाथ में एक पट्टी बंधा हुआ होता है, ठीक है। हाँ मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोग मुझे बोलेंगे कि तलवार चलाते वक्त ग्रिप के लिए अमरेंद्र baahubali ने ऐसा किया। वेल मैं आपको बता दूं ऐसा कुछ भी नहीं है। अमरेंद्र baahubali लेफ्ट हाथ से तलवार चलाते हैं, ठीक है। अमरेंद्र baahubali ने अपने हाथ में पट्टी बांधा था क्योंकि इस सीन में वो अपना हाथ काट देता है। And again this is not detail, लेकिन नोटिस करने वाली बात है, इस सीन में अमरेंद्र baahubali इस बॉल को फेंकते हैं, ठीक है। आपके मन में जरूर सवाल आया होगा कि वो ऐसा क्यों किया था। एक्चुअली अमरेंद्र baahubali ये बॉल फेंक के देखना चाहता था कि ये बॉल कालके के सेना तक जाती है या नहीं, एंड ये गया था और फिर अमरेंद्र baahubali ने ये किया। So I hope you understand. Detail number 26, तो इस सीन में अमरेंद्र 45 डिग्री एंगल पे मारता है और ये चीज तो आपको पता ही है कि क्यों किया, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया। डिटेल नंबर 27, तो इस सीन में जब कालके की सेना माहिष्मती के सेना के साथ टकराती है तब एक साउंड आता है, ठीक है। अब ये जो साउंड है ना, इस सीन में जब अमरेंद्र baahubali कुछ गोटी को पकड़ के इन मटके पे मारते हैं, एग्जैक्ट सेम वही साउंड आता है।
Detail number 28। Okay, तो अमरेंद्र बाहुबली के हेलमेट के पीछे आप इस चेन जैसी कुछ चीज को देख सकते हो। वेल ये होता है एक्चुअली कोई पीछे से उनके गर्दन ना काट दे, लेकिन डायरेक्टर अगर इसको ऐड ना भी करता तो कोई बड़ा इशू नहीं था, लेकिन उन्होंने ऐड किया इसको एक रियलिस्टिक लुक देने के लिए, तो यार काफी सही बात है। डिटेल नंबर 29। तो इस सीन में अमरेंद्र कालके के इस हथियार को काट देता है और कालके वेपनलेस हो जाता है, मतलब उसके पास कोई भी वेपन नहीं होता। लेकिन शायद ही आपने नोटिस किया होगा अमरेंद्र बाहुबली भी अपना तलवार फेंक देता है। कालके के पास हथियार नहीं था लेकिन अमरेंद्र के पास था। वो इजीली तलवार का एडवांटेज लेके कालके को मार सकता था, लेकिन उसने नहीं किया क्योंकि एक सच्चा योद्धा कभी भी फाइट में एडवांटेज नहीं लेता है। इस चीज को मैंने KGF के वीडियो में भी एक्सप्लेन किया था और यहाँ पर भी कर रहा हूँ क्योंकि अमरेंद्र बाहुबली एक सच्चा योद्धा थे। डिटेल नंबर 30। तो गाइस bahubali Part 1 का ये जो सीन है ना, मुझे लगता है कि इसको राजामौली ने गॉड ऑफ वॉर गेम के इस सीन से कॉपी किया है। वेल कॉपी नहीं, इंस्पायर्ड, ठीक है, इंस्पायर्ड। डिटेल नंबर 31। तो इस सीन में अमरेंद्र इस लैंड के मुंह पे कालके का हेड घुसा देता है। वेल इस सीन को अगर आप फ्रेम बाय फ्रेम देखोगे ना तो यहाँ पर एक्चुअली अमरेंद्र ने उसके गर्दन पे वार किया था, तो इन्होंने सेफ्टी भी प्रॉपर ध्यान रखी है। वेल काफी सही बात है। और यहाँ पर हो जाता है किल चोरी। BGMI वाले ना, I mean PUBG वाले काफी अच्छे तरीके से इस चीज को समझते हैं। मतलब आप हजारों गोली चला के डैमेज दो और फिर आपका टीममेट एक गोली छुआ के आपका किल ले जाता है। भाई बहुत दुख लगता है कसम से। अमरेंद्र वाज स्माइलिंग, उसे बुरा नहीं लगा था क्योंकि उसका दिल बहुत बड़ा था। डिटेल नंबर 32। वेल अगर आपने नोटिस किया होगा तो शिवा के गले में एक लॉकेट है जो हमारे महादेव का रेफरेंस है और ये लॉकेट उसके पास बचपन से ही है। क्या इसके पीछे कोई हिडन मीनिंग है? वेल जरूर है। इस लॉकेट के जरिए डायरेक्टर हमें ये कहना चाहते हैं कि जो शिवा है, I mean जो महेंद्र बाहुबली है, वो शिव जी का एक रूप है और जो अमरेंद्र बाहुबली था वो कृष्ण भगवान का एक रूप था। क्योंकि इस सीन में देवसेना कृष्ण भगवान के ऊपर जो कर रही होती है सेम अमरेंद्र के ऊपर भी अप्लाई होता है। शिवा महादेव का एक रूप है और इस चीज को शिवा ने यहाँ पर खुद ही कहा था।
वही तो, मैं शिव ही तो हूँ।
ओके, तो ये एग्जैक्टली डिटेल तो नहीं है लेकिन इसे आप एक फैक्ट की तरह समझ सकते हो। यहाँ पर हमें त्रिशूल व्यू के बारे में बताया जाता है। इस व्यू को रामायण और महाभारत दोनों में ही यूज किया गया है। त्रिशूल व्यू बहुत पावरफुल व्यू है। इस व्यू में आप त्रिशूल की तरह एनिमी को 3 डायरेक्शन से वार कर सकते हो। लंका युद्ध के 10वें दिन में रावण ने इस व्यू का रचना किया था और महाभारत में कुरुक्षेत्र युद्ध के 8वें दिन भीष्म पितामह ने एक व्यू रचना किया था, ठीक है। शायद मकर व्यू या अर्धचंद्र व्यू ऐसा कुछ व्यू था, मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा। शायद मकर व्यू रचना किया था, मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा, ठीक है। तो उस व्यू के खिलाफ पांडवों ने इस त्रिशूल व्यू का रचना किया था और मुझे लगता है कि बाहुबली को इस व्यू का आइडिया यानी कि त्रिशूल व्यू का आइडिया बिजललाल देव के इस माथे के तिलक से आया होगा, ऐसा मेरा मानना है। बाकी आपकी क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।
डिटेल नंबर 33। तो अगर आपने नोटिस किया होगा तो अमरेंद्र बाहुबली के सिंबल में एक हॉर्स का रेफरेंस है। वेल ऐसा क्यों है, इसके लिए मैंने इंटरनेट पे बहुत सारा रिसर्च किया और फिर रेडिट में मुझे दो रीजन मिले इसके ऊपर, ठीक है, दो थ्योरीज मिले। जो पहला थ्योरी ये है, जो पहले के ज़माने में जो योद्धा और राजा थे वो देश विदेशों में घूम के खबर रखता था और उसके साथ एकमात्र साथी उसका हॉर्स ही होता है। हॉर्स के ऊपर वो कम्प्लीटली डिपेंडेंट था। तो जो सच्चा योद्धा होता है उनका फेवरेट जानवर घोड़ा होता है, इसलिए अमरेंद्र बाहुबली के सिंबल में घोड़ा था। वेल ये तो था पहली थ्योरी। अब जो दूसरी थ्योरी है वो ये है कि इस Movie के जो डायरेक्टर है जो कि ss rajamouli, उनके फेवरेट एनिमल में से हॉर्स भी आता है और उनके ज्यादातर मूवीज में आप हॉर्स को नोटिस कर सकते हो, जैसे कि मगधीरा, RRR और बाहुबली। और अमरेंद्र बाहुबली का जो कैरेक्टर था वो राजामौली के इंपॉर्टेंट कैरेक्टर में से एक है, तो इसलिए शायद उनके सिंबल में राजामौली का फेवरेट एनिमल ऐड किया। अब ये दो थ्योरी किस हद तक सच है मुझे नहीं पता। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि दोनों में से आपको कौन सा पसंद आया। मुझे एग्जैक्टली नहीं पता कि हॉर्स ही क्यों होता है, मेरा काम था आपको बताना और मैंने बताया। एंड गाइस ये जो जगह है जिसका नाम था सिंगापुरम, ये एक्चुअली यही जगह था जहाँ पर चोर डकैत ये सब जाकर छुपते हैं। और गाइस मेरे वीडियो का जो Background music है वो एक्चुअली प्रोजेक्ट IGI का म्यूजिक है, cause IGI my favourite game. तो आप डायरेक्टली गेम से उठा के मत दे देना, आपको स्ट्राइक मिल जाएगा। इसका एक रिमिक्स वर्जन आता है जिसका लिंक मेरे instagram प्रोफाइल में है, आप वहां से जाके डाउनलोड कर लेना और हो सकता है तो मुझे फॉलो कर लेना यार, हम सब कनेक्टेड रहेंगे। उस म्यूजिक का लिंक यहाँ पर नहीं दे सकता वरना मुझे स्ट्राइक मिल सकता है, तो हालात को समझो मेरी जान। So yeah that's the end of this video. Like कर देना और सब्सक्राइब कर देना, सब्सक्राइब तो तुम्हें करना ही है, और आप हमारे बाकी वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हो। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye, stay tuned, tata मेरी जान।